Hello everyone, welcome to my channel Flaming Life with Sudha. आज की जो वीडियो है वो monsoon special entire day meal है। मॉर्निंग से लेके रात तक, डिनर तक मैंने क्या बनाया है मानसून के लिए। तो मानसून में कुछ ज़रूर चटपटा स्पाइसी खाने का मन करता है, तो उसी हिसाब से मैंने यहाँ पर सारी मील्स को प्रिपेयर किया है। तो बिल्कुल देखिए एंड तक, डिनर की थाली तक बिल्कुल देखिएगा, आपको सारी रेसिपीज़ पसंद ज़रूर आएंगी। तो चलिए शुरू करते हैं सुबह की masala chai से।
मानसून स्पेशल रेसिपी में सबसे पहले शुरुआत कर रही हूँ मैं masala chai के साथ। मानसून में चटपटा और मसालेदार खाने के साथ साथ हमें अपने इम्यूनिटी को भी बूस्ट करना है, जिसमें masala chai बहुत हेल्प करता है। तो यहाँ पर तीन कप masala chai बनाने के लिए मैंने तीन से चार छोटे तेज पत्ते डाल दिए हैं। एक table spoon grated fresh ginger है ये, और इसके साथ यहाँ पे दालचीनी के टुकड़े और छः से सात लौंग के पीसेस हैं। हाफ़ टी स्पून से थोड़ा सा कम डाला है ब्लैक पेपर पाउडर। मिक्स करेंगे। आप यहाँ पे दो छोटी इलायची भी थोड़ा सा क्रश करके डाल सकते हैं। वन टेबल स्पून के लगभग मैंने यहाँ पे चाय पत्ती डाल दी है। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे, बॉयल आने देंगे, फ्लेम को मीडियम रखेंगे ताकि इसमें लगातार एक बॉयल आता रहे। ढक देंगे ताकि मसालों का फ्लेवर चाय में अच्छे से आ जाए। अब यहाँ पर इसे थोड़ा सा हेल्दी बनाने के लिए मैं शुगर की जगह जैगरी का यूज़ कर रही हूँ। जैगरी पाउडर बहुत ईजिली दुकानों पे आजकल अवेलेबल रहता है। तो तीन कप चाय के साथ मैंने तीन टेबल स्पून जैगरी पाउडर डाल दिया है। आप अपनी मिठास के हिसाब से जैगरी पाउडर मिक्स कर सकते हैं। थोड़ी देर और ढक देंगे और यहाँ पे हमारी masala chai तैयार है। और मानसून में बिल्कुल मॉर्निंग की शुरुआत masala chai से करें और इस चाय को आप अपने ड्राई फ्रूट के साथ ले सकते हैं। masala chai लेने के बाद चलते हैं breakfast recipe पे। ब्रेकफास्ट में मैं आज यहाँ पर गेहूं के आटे के साथ प्याज वाली खस्ता पूड़ी बनाने जा रही हूँ, जो सीजनल Kacche Aam ki launji के साथ खाई जाने वाली है। तो ब्रेकफास्ट में दो रेसिपी हैं, खस्ता पूरी प्याज वाली और साथ में Kacche Aam ki launji. दो कप गेहूं का आटा लिया है, जिसमें एक बड़े साइज़ का प्याज बिल्कुल फाइनली चॉप करके काट दिया है। धनिया पत्ता डाला है यहाँ पे, लहसुन अदरक का पेस्ट डाला है, थोड़ी सी चिल्ली फ्लेक्स डाली है, नमक डाला है स्वाद के हिसाब से। यहाँ पर इसे खस्ता बनाने के लिए दो कप गेहूं के आटे के साथ दो टेबल स्पून रिफाइंड फ्लोर या फिर देसी घी डाल सकते हैं। अब इसे पहले बिना पानी डाले अच्छे से इसे मसल मसल के आटा को हर चीज़ के साथ एकसार करना है। फिर थोड़ा थोड़ा पानी डाल के बहुत टाइट डो लगाना है। पूड़ी के लिए जो डो है वो टाइट लगता है और ध्यान रखें कि प्याज में भी मॉइस्चर होता है तो उसके हिसाब से पानी डालना है। तो थोड़ा थोड़ा ही पानी डालें और जितना अच्छे से प्याज के साथ मसल लें, प्याज के मॉइस्चर मॉइस्चर के साथ पहले आटे को मसल लेना है, फिर आपको पता लगेगा कि पानी का कितना रिक्वायरमेंट है, उस हिसाब से थोड़ा थोड़ा पानी डाल के बिल्कुल टाइट डो लगाएँगे पूड़ी के लिए। मैं बार बार बोल रही हूँ टाइट डो लगाना है। और फिर जब लास्ट में आपका ये जो आटा है वो इकट्ठा हो जाए, फिर थोड़ा सा वन टीस्पून ऑयल ऊपर से स्प्रेड करेंगे और इसको अच्छे से मसल के इकट्ठा कर लेंगे। तो यहाँ पे हमारा पूड़ी के लिए प्याज वाला टाइट डो तैयार है। पंद्रह मिनट के लिए रेस्ट पे इसे रख देंगे। आम की खट्टी मीठी लौंजी बनाने के लिए एक कढ़ाई लेंगे, उसमें दो से तीन टेबल स्पून ऑयल डाल देंगे। तो मैंने एक साथ जीरा और सौंफ डाला है जो वन फोर्थ टी स्पून है। वन फोर्थ टी स्पून जीरा और सौंफ दोनों को अलग अलग लेंगे। उसके बाद मैंने थोड़ी सी कलौंजी डाली है और वन फोर्थ टी स्पून साबुत धनिया डाला है। इसके बाद मैंने लहसुन अदरक का पेस्ट डाला है, भून लिया है अच्छे से सभी को। इसके बाद दो छोटे साइज़ के आम कच्चे, उसका छिलका उतार के इस तरह के पीसेस में काट के अभी डाल दिया है और इसे हल्का सा चलाते हुए फ्राई कर लेंगे। यहाँ पे थोड़ी सी हल्दी डाली है वन फोर्थ टी स्पून और यहाँ पे कश्मीरी रेड चिल्ली पाउडर डाल सकते हैं अच्छा सा कलर लाने के लिए या फिर थोड़ा सा तीखा करने के लिए। और जीरा पाउडर डाल सकते हैं भुना हुआ। यहाँ पे मैंने काली मिर्च पाउडर डाला है। आप, मैंने यहाँ पे जीरा का तड़का मारा है, आप जीरा पाउडर का भी यूज़ कर सकते हैं। नमक डाला है यहाँ पे स्वाद के हिसाब से। मीठा करने के लिए मैं यहाँ पे जैगरी पाउडर का यूज़ कर रही हूँ, आप चाहे तो चीनी का भी यूज़ कर सकते हैं। थोड़ा सा पानी हाफ़ कप अभी डाल दिया है और यहाँ पे हाफ़ कप मैंने जैगरी पाउडर डाला है। खट्टा मीठा बनने जा रहा है। ढक देंगे, इसे बॉयल आने देंगे गाढ़ा होने तक। पूड़ी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे कढ़ाई रख ली है, इसमें देसी घी डाल दिया है। डीप फ्राई करना है पूड़ी को और आप इसे देसी घी में या फिर रिफाइंड ऑयल में फ्राई कर सकते हैं। तो पूड़ी के लिए तेल बिल्कुल गर्म होना चाहिए और आटा को भी रेस्ट दिए हुए पंद्रह मिनट हो गए हैं। एक बार इसे फिर से मसल लेंगे और इसे थोड़ा सा थिक ही रखेंगे। तो इसमें प्याज के टुकड़े हैं तो बेलने में थोड़ा सा ये होगा कि गोल शेप नहीं आएगा, तो इसे हल्का सा दबाव देते हुए इस तरह से बेल लेंगे। और जो किनारी है अगर वो अनइवन होती है, बराबर नहीं होती है, तो इस तरह से हथेली से आप इसे गोल शेप में ला सकते हैं और आपकी एक हल्की सी मोटाई में रखे हुए पूड़ी तैयार है। तो एक बार हल्का सा आटे के साथ डस्ट करके मैंने बेल के दिखाया है और आप इसे ऑयल के साथ भी ग्रीस करके अपने रोलिंग पिन को और रोलिंग पैन को इस तरह से ग्रीस कर लेंगे ऑयल से और इस तरह से आप ऑयल के साथ भी बेल सकते हैं पूड़ी को। दो पूड़ी तो यहाँ पे बेल के दिखा दी है, हल्की सी थिकनेस है इसमें तो इतना थिकनेस रखें। तो इस पूड़ी को आप मीडियम हाई फ्लेम पे तलेंगे क्योंकि हल्का सा इसे हमें खस्ता बनाना है। पहले तो आप ऑयल अच्छे से गर्म कर लेंगे, फिर पूड़ी तलते हुए मीडियम पे हीट को रखेंगे और इस तरह से दोनों तरफ से फ्लिप करते हुए हल्का सा लाइट ब्राउन कलर आने तक, जैसा कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है, वो उतना आपको पूड़ी को सेक के बाहर निकाल लेना है।
तो बहुत खस्ता बनती है, बहुत टेस्टी बनती है ये देखिए। तो बारिश के मौसम में मॉर्निंग में अगर आप ये रेसिपी लेते हैं तो सभी को बहुत पसंद आएगा। यहाँ पे हमारी Kacche Aam ki launji भी तैयार है। तो पानी अच्छे से थोड़ा सा गाढ़ा हो जाए हमारी ग्रेवी और आम अच्छे से पक जाए, बस आपकी लौंजी तैयार है। तो ये रेसिपी बहुत बेस्ट जाने वाली है मानसून में। तो यहाँ पे मैंने गर्मा गर्म सर्व किया है और हमारे घर में सभी को ये रेसिपी बहुत पसंद आई। आप भी ज़रूर ट्राई करिएगा। और मैं आपको बताने जा रही हूँ कि इसी आटे के साथ आप छोटी छोटी टिक्कियाँ बना के खस्ता पूरी बना सकते हैं, जिसे आप स्टोर भी कर सकते हैं। तो मैंने एक बड़े साइज़ का इस तरह से थोड़ी सी थिकनेस के साथ इसे बेल लिया है और फिर किसी भी आप कटर के साथ आप जितना साइज़ चाहते हैं उसे छोटी पूड़ियों में काट लें, जैसे मैंने काट के अभी यहाँ पे दिखाया है। और इसे धीमी आँच फ्राई कर लेंगे। तो ऑयल पहले से है, खस्ता बनने वाली है, धीमी आँच फ्राई करेंगे अच्छा सा लाइट ब्राउन कलर आने तक। और आप इसे जब अच्छे से अंदर तक पक जाए तो आप इसे हफ्तों तक स्टोर करके भी रख सकते हैं और बच्चों को इसे टिफ़िन में दे सकते हैं। तो ये ऑप्शन भी आप इस आटे के साथ जो मैंने आटा ये तैयार किया प्याज वाला, ये ऑप्शन भी आप ले सकते हैं। बहुत बेस्ट जाने वाला है, स्टोर करके रख सकते हैं। बारिश के मौसम में चाय के साथ आप इसे इवनिंग में ले सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे breakfast recipe हो गई, चलते हैं लंच रेसिपी की तरफ। लंच में मैंने चावल और कढ़ी का प्लान किया है। कढ़ी पकौड़े वाली कढ़ी बनने जा रही है और इसमें मैंने दो मीडियम साइज़ के प्याज बिल्कुल बारीक काट लिए हैं, लहसुन अदरक का पेस्ट डाल दिया है और यह है चौलाई का पत्ता। आप पालक के पत्ते के साथ भी इस पकौड़े बना सकते हैं। एक मीडियम साइज़ का टमाटर काट के डाल दिया है, एक मीडियम साइज़ का आलू बारीक करके काट के डाल दिया है, हल्दी डाली है, गरम मसाला और सॉल्ट डाला है। थोड़ी सी हींग डाली थी मैंने पहले, अभी मैंने एक कप बेसन डाला है। तो चौलाई का पत्ता है, बिल्कुल वॉश करके उसे बिल्कुल फाइनली चॉप करना है, बिल्कुल बारीक काटना है इस पकौड़े के लिए। चौलाई के पत्ते की जगह मैंने बोला बेसन डाल पालक डाल सकते हैं, सॉरी। और यहाँ पर बेसन उतना पहले मैंने एक एक कप डाला था, फिर अभी वन फोर्थ कप बेसन और डाला है। बेसन बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, आलू, प्याज, पत्ते ये सब भी दिखने चाहिए बराबर। सिर्फ बेसन उतना डालें आप कि बस आपको एक बाइंडिंग स्टेज पे आप आ जाएं। यहाँ पे देखिए इकट्ठा हो रहा है, सब चीज़ इकट्ठी हो रही है, उतना ही बेसन डालना है, बहुत ज़्यादा बेसन नहीं, नहीं तो बेसन का फ्लेवर पकौड़े में आता है तो अच्छा नहीं लगता है। और हर चीज़ को बिना पानी के साथ मैंने पकौड़े का मिक्सचर तैयार किया है, क्योंकि टमाटर, प्याज और पत्तों में पानी होता है, उसी के हेल्प से हमें हमारा जो पकौड़े का मिक्सचर था वो तैयार हो गया था, तो मैंने पानी यूज़ नहीं किया है। तो अगर आपको ज़रूरत पड़े तो एक दो चम्मच पानी का छिड़का करके बैटर तैयार कर सकते हैं। अब ऑयल गरम किया है और हाई फ्लेम पे ऑयल गरम करने के बाद फ्लेम को मीडियम कर दिया है और पकौड़े का शेप दे के ऑयल में डाल दिया है। फ्लिप करते हुए चारों तरफ से इसे लाइट ब्राउन होने तक फ्राई करके बाहर निकाल लेंगे। तो यहाँ पे हमारे चौलाई के पत्ते वाले कढ़ी के लिए पकौड़े तैयार हैं। यहाँ पे राइस डाल दिया है, राइस बासमती बासमती राइस है और इसे वॉश करके आधे घंटे के लिए फूलने के लिए रख दिया था। हल्का सा देसी घी डाल के इसे कुकर में ढक्कन लगा के दो से तीन विसल आने दूँगी और कम्प्लीटली ठंडा होने के बाद हम राइस का कुकर खोलेंगे। यहाँ पे कढ़ी बनाने के लिए उसी सेम परात में जिसमें मैंने पकौड़े का बैटर तैयार किया था, उसी में थोड़ा सा दो से तीन चम्मच डालते हुए आप थोड़ा पानी करके बिना लम्स वाला, बिना गुठलियों वाला यहाँ पे एक घोल तैयार कर लेंगे जिसकी हम कढ़ी बनाएँगे। तो चार से पाँच लोगों के लिए बना रहे हैं तो आप हाफ़ कप बेसन ले सकते हैं। यहाँ पे पकौड़े पूरे तैयार हैं, देख सकते हैं। तो यहाँ पे तड़का मारेंगे कढ़ी के लिए, जिसमें पंचफोरन का तड़का मार सकते हैं, साबुत धनिया, जीरा, मेथी, मंगरेल और राई। कढ़ी पत्ता भी डाल सकते हैं, मेरे पास कढ़ी पत्ता नहीं था तो कढ़ी में कढ़ी पत्ता डालें तो बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। हींग डाल दी है मैंने वन फोर टी स्पून, साबुत खड़ी लाल मिर्च डाल दी है अभी। सभी को हल्का सा सौते होने देंगे और यहाँ पे बारीक कटा हुआ एक बड़े साइज़ का प्याज डाल दिया है। प्याज को भी भून लेंगे अच्छे से और यहाँ पे हल्दी डाल दिया है। हल्दी हाफ़ टी स्पून के लगभग डाल सकते हैं एक कढ़ी में अच्छा सा पीला कलर लाने के लिए। जैसे ही हल्दी ऑयल में भुन जाए, यहाँ पे एक बड़े साइज़ का लाल टमाटर मैंने चॉप करके डाल दिया है। लहसुन, अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट डाल दिया है। सभी को फिर से एक बार अच्छे से भून लेंगे। टमाटर को भी अच्छे से भूनेंगे, इसका पानी ख़त्म होने तक यहाँ पे सॉल्ट डाल दिया है। तो ये जो मसाला की भुनाई है, इसे हमें तब तक भुनना है जब तक कढ़ाई के सरफेस पे ऑयल अलग ना दिखाई देने लगे। यहाँ पे थोड़ा सा कश्मीरी रेड चिल्ली पाउडर डाला है, हाफ़ टी स्पून से थोड़ा सा कम या हाफ़ टी स्पून तक आप डाल सकते हैं। मिक्स करेंगे और चलाएँगे और इसे मीडियम हाई फ्लेम पे लगातार भून लेंगे चलाते हुए। गरम मसाला डाल दिया है वन टीस्पून, जो भी सब्जी का गरम मसाला होता है आप उसे ऐड कर सकते हैं। फिर से चला के एक बार अच्छे से भून लेंगे। तो इस मसाले की भुनाई करनी है। भुन जाने के बाद यहाँ पे आप पानी डालेंगे। पानी आप दो से तीन कप डाल सकते हैं तीन से चार लोगों को बनाने के लिए। यहाँ पे जो मैंने बेसन का घोल तैयार किया था वो डाल दिया है। बिना दही वाली ये कढ़ी है, टमाटर वाली कढ़ी है जो बहुत अच्छे फ्लेवर के साथ बनती है। तो आपको कितनी थिकनेस चाहिए कढ़ी की, आप उतना पानी डाल के इसको दस से पंद्रह मिनट तक उबालेंगे पानी डालने के बाद। और यहाँ पर मैंने हाफ़ कप बेसन का यूज़ किया था छः लोगों के बनाने के लिए, तो पूरी कढ़ाई मेरी भर चुकी है यहाँ पे। और एक बार ये अच्छे से बह के ऊपर भी आने का चांस रहता है कढ़ी का, तो बिल्कुल ढके नहीं शुरू में, चलाते हुए इसे उबालते रहें। जब ये थोड़ा सा पक जाए फिर आप इसे ढक के पका सकते हैं। बॉइलिंग स्टेज आने पे मैंने यहाँ पे पकौड़े ऐड कर दिए हैं। तो पकौड़े आप जब अच्छे से ये बॉयल इसमें आ जाए तो पकौड़े ऐड कर सकते हैं और आप इसे चलाते हुए दस से पंद्रह मिनट उबलने देंगे, पकने देंगे कढ़ी को। और धीमी आंच पर पकने दें तो अच्छा है, कढ़ी का स्वाद बहुत अच्छा आता है। लास्ट में मैंने थोड़ा सा ढक दिया था ताकि कढ़ी अच्छे से पक जाए। और यहाँ पे हमारी चौलाई के पत्ते के पकौड़े वाली बेसन की कढ़ी बिना दही की तैयार है चावल के साथ खाने के लिए। तो बिल्कुल बेस्ट है ये आइडिया। इसमें लास्ट में थोड़ा सा धनिया पत्ता स्प्रिंकल किया है। मानसून में अगर आप लंच में बहुत कुछ ज़्यादा बनाने के मूड में नहीं है तो कढ़ी चावल बहुत अच्छा जाने वाला है। और इसके साथ मैंने रोटी बना ली थी और साथ में मेरे पास फ्रिज में ग्वार फली पड़ी हुई थी, उसकी भी सब्ज़ी मैंने बॉयल करके बना दी थी। तो यहाँ पे थाली लगा दे रही हूँ जिसमें राइस है, पकौड़े वाली कढ़ी है, चपाती है और यहाँ पे बॉयल्ड ग्वार फली की तड़के वाली सब्ज़ी है और प्याज के लच्छों वाला सलाद है।
तो बारिश के मौसम में चटाकेदार कढ़ी चावल तैयार है। आप लोग कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए किस किस को कढ़ी चावल खाना बहुत ज़्यादा पसंद है। तो लंच की थाली इंजॉय करने के बाद चलते हैं इवनिंग टी टाइम पे। तो यहाँ पर गुलाब की पंखुड़ी के साथ चाय बनने जा रही है। ये देखिए, ये है गुलाब की पत्तियाँ जो मेरी मम्मी ने अपने गाँव से, जो उनका फार्म हाउस है, वहाँ पे गुलाब के पत्ते बहुत सारे निकले हुए थे। तो जब वो गिरने लगते हैं तो उसको मम्मी ने सुखा लिया था और ये बिल्कुल हमारे गार्डन का फ्रेश गुलाब की पत्तियाँ सूखी हुई हैं और बहुत अच्छी इसकी अरोमा आती है। अगर आप इसका डिब्बा खोलें तो उसकी चाय बना रही हूँ, जो बहुत अच्छा इम्यूनिटी बूस्ट करने का काम करेगी आपकी बॉडी को और ये स्किन ग्लो के लिए बहुत अच्छा सोर्स है। तो बस आप जितना बनाने जा रहे हैं कप, मैं यहाँ पे तीन कप बना रही हूँ और इसमें गुलाब की पत्तियाँ आप तीन से चार टेबल स्पून डाल सकते हैं। हल्का सा बॉयल आने दें। मैं इसे नमक के साथ बनाया है तो हर एक कप के हिसाब से एक एक चुटकी आप नमक डालेंगे और इसको ढक के उबाल लेंगे कुछ पाँच से छः मिनट के लिए, आठ मिनट के लिए उबाल लें तो इसका सारा कलर, सारा अरोमा इस पानी में आ जाता है और आप इसे बारिश के मौसम में शाम को गर्मा गर्म इंजॉय करें तो बहुत अच्छा लगता है। हेल्दी बहुत है ये। और अगर आपके एरिए में बिल्कुल बहुत ज़ोरदार बारिश हो रही है और मौसम बहुत ठंडा हो चुका है तो आप शाम को सूप भी ले सकते हैं। तो चटपटा खाने के साथ साथ अगर आप थोड़ा सा सूप लेते हैं और जैसे कि मैंने masala chai और रोज़ पेटल्स की चाय दिखाई, वो भी आप साथ में लेते रहें तो आपकी हेल्थ भी बिल्कुल साथ में मेंटेन रहेगी। तो यहाँ पर कच्चे छलिए का भी सीज़न है तो यहाँ पे मैंने एक कॉर्न लिया है, भुट्टा लिया है और इसके दाने इस तरह से निकाल लिए हैं। और ये है मेरा सूप मेकर जिसमें अपने आप ही बॉयल होके अपने आप ही ग्राइंड हो जाता है तो मुझे अलग से कुछ करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो यहाँ पे एक भुट्टा छील के इसमें डाल दिया है, जिसमें तीन से चार कप आपका सूप बन के तैयार हो सकता है। चार से पाँच लहसुन कलियाँ छील के डाल दी है। हाफ़ टी स्पून यहाँ पे फ्रेश ग्राइंड किया हुआ ब्लैक पेपर डाल दिया है। थोड़ा पानी डालेंगे और थोड़ा दूध डालेंगे। तो बनने के बाद अगर आपका सूप बहुत गाढ़ा हो तो बाद में गर्म दूध ऐड कर सकते हैं और बाद में नमक ऐड करेंगे क्योंकि दूध फट जाएगा बनाते हुए। तो जब आपका सूप तैयार हो जाए फिर लास्ट में हम सॉल्ट ऐड करेंगे। तो यहाँ पे हमारा सूप तैयार है, आप इसका कलर देख सकते हैं, बहुत स्वादिष्ट बनता है। तो आप ठंडी में बारिश के मौसम में सूप रेसिपी को एंजॉय कर सकते हैं। चलिए डिनर रेसिपी की तरफ। तो डिनर की थाली में बनने जा रहा है गोभी मंचूरियन। तो यहाँ पे मैंने फ्रेश गोभी के इस तरह के फ्लावर्स निकाल लिए हैं और इसे इलेक्ट्रॉनिक चॉपर में चॉप कर लिया इस तरह से बारीक। फिर इसका पानी निचोड़, आप अगर फूल गोभी को कद्दूकस करते हैं तो पानी निचोड़ने की ज़रूरत पड़ जाती है, लेकिन अगर आप चॉपर में बारीक चॉप कर देते हैं तो इसमें बिल्कुल भी पानी निचोड़ने की ज़रूरत नहीं है। इसकी मंचूरियन बॉल्स बहुत अच्छे से तैयार हो जाते हैं। साथ में बनने जा रहा है पनीर मसाला, जिसमें 400 ग्राम पनीर लिया है, उसमें मसाले डाल दिए हैं, रेगुलर मसाले जो भी होते हैं आपके घर पे, हल्दी, कश्मीरी रेड चिली पाउडर, गरम मसाला और थोड़ा सा चिल्ली फ्लेक्स और हल्दी डाल दिया है और वन टेबल स्पून ऑयल डाल दिया है। इसे मैरिनेट करेंगे तो सारी चीज़ों को अच्छे से कंबाइन करके अच्छे से कोटिंग हो जाए पनीर के ऊपर, इस तरह से करके आप इसे साइड में आधे घंटे के लिए छोड़ सकते हैं। बाद में इसका पनीर मसाला सब्जी जो बनेगी बहुत ही टेस्टी बनती है।
तो इस मसाला लगे हुए पनीर को आधे घंटे के लिए साइड में रख दिया है मैंने। अब यहाँ पे जो हमारी चॉप की हुई गोभी है, उसमें लहसुन, अदरक, हरी मिर्च का पेस्ट डाल दिया है, थोड़ा सा नमक डाल दिया है और यहाँ पे बेसन का, मैदे का यूज़ करेंगे इसके मंचूरियन बॉल बनाने के लिए। तीन टेबल स्पून लगभग मैंने यहाँ पे अभी मैदा ऐड किया है और अच्छे से इसे हम मसल लेंगे, जो हमारा ये गोभी के बिल्कुल जो चूरा है उसके साथ मसल लेंगे। तो यहाँ पे थोड़ा सा कम लगा मुझे मैदा तो एक टेबल स्पून अभी और डाला है। तो चार टेबल स्पून के लगभग मैदा डाल के मैंने इसे एक अच्छा सा डो तैयार कर लिया है। अब इसके हम बॉल बना लेंगे। तो अपनी हथेली पे हल्का सा पानी लगाएँ ताकि ये आपके हाथ में बॉल बनाते हुए चिपके ना और ये बहुत ईजिली बॉल बन जाते हैं। इस तरह से गोभी से और मैदे से बने हुए इस डो के साथ हम सारे मंचूरियन बॉल बना के तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे सारे बॉल्स बन के तैयार हैं। अब कढ़ाई में तेल डालेंगे इसे डीप फ्राई करने के लिए। जब आपका तेल मीडियम हीट हो जाए तो इसे हम इस तरह से एक एक बॉल करके जितनी आपके कढ़ाई में आसानी से आ सके लाइट ब्राउन होने तक इसे फ्राई कर लेंगे। फ्लेम को बहुत तेज़ नहीं करना है, नहीं तो ये ऊपर से जल जाएँगे, अंदर से कच्चे रहेंगे। फ्लेम को मीडियम रखना है और फ्लिप करते हुए चारों तरफ़ से एक अच्छा कलर आने तक हमें सारे मंचूरियन बॉल तैयार कर लेने हैं। मंचूरियन बॉल हमारा यहाँ पे तैयार है। अब यहाँ पर जो मैंने कढ़ाई रखी है, ये fried rice, mix veg fried rice बनाने जा रही हूँ। तो चावल मैं, मेरा दोपहर का ही बचा हुआ था तो उसी के साथ मैं यहाँ पे फ्राइड राइस तैयार कर रही हूँ। तो यहाँ पे थोड़ा सा तेल डाल के फाइनली चॉप्ड मैंने वन टेबल स्पून गार्लिक डाला है और उसके बाद फाइनली चॉप्ड मैंने वन छोटे साइज़ का ऑनियन चॉप करके डाल दिया है, फ्राई कर लेंगे। अब इन सारी चीज़ों को हम हाई फ्लेम पे फ्राई करेंगे और यहाँ पे बीन्स डाल दिया है, फ्रेंच बीन्स डाल सकते हैं, जो वन फोर्थ कम है, वन फोर्थ कप है, सॉरी। और इसे भी हाई फ्लेम पे चलाते हुए फ्राई कर लेंगे। वन फोर्थ कप मैंने यहाँ पे कैप्सिकम डाला है। सभी सब्जियों को, प्याज को, लहसुन को बिल्कुल बारीक काटना है। और वन हाफ़ कप के बराबर मैंने यहाँ पे गाजर डाल दी है, कैरेट बिल्कुल फाइनली चॉप करके। गाजर को मैंने मैनुअल चॉपर में, सॉरी, जो इलेक्ट्रॉनिक चॉपर है उसमें चॉप कर लिया है और बहुत अच्छे से इसमें छोटे छोटे पीसेस में चॉप हो जाता है। तो आप भी इसी तरीके को अपना के सब्जियों को छोटा कर सकते हैं। शिमला मिर्च और हर चीज़ को मैंने बारीक चाकू से ही काटा था। अब इसमें एक कप से ज़्यादा मेरे पास चावल था यहाँ पे, कुक्ड चावल दोपहर का, वो डाल दिया है और यहाँ पे सीजनिंग मसाला डाल दिया है और हर चीज़ को फ्राई करके यहाँ पे हमारी मिक्स वेज फ्राइड राइस तैयार है, उसे साइड में रख दिया है मैंने और यहाँ पे दूसरी कढ़ाई ली है और उसमें तेल डाल दिया है और टू टीस्पून यहाँ पे फाइनली चॉप्ड मैंने गार्लिक डाल दिया है। एक छोटे साइज़ का प्याज काट के बारीक डाल दिया है और यहाँ पे ये पनीर मसाला बनने जा रहा है। और यहाँ पे मसाले से तैयार किया हुआ पहले से जो हमने मैंने आधे घंटे के लिए रेस्ट पे रखा था, उस पनीर को ऐड कर देंगे, थोड़ा सा भून लेंगे और इसमें भी आपके पास सब्ज़ी मसाला पड़ा हो या शाही पनीर मसाला पड़ा हो, उसे दूध के साथ घोल बना के इसमें डाल देंगे। और इसकी ग्रेवी बनाने के लिए हल्का सा मैं पानी का यूज़ नहीं कर रही हूँ, दूध का यूज़ कर रही हूँ, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है और बहुत जल्दी ये सब्ज़ी बन के तैयार हो जाती है। तो बिल्कुल लटपटी ग्रेवी के साथ ये पनीर मसाला बनने जा रहा है तो दूध उतना ही डालें जितना आपका पाँच मिनट के लिए इसे बॉयल देंगे। यहाँ पे मैं कसूरी कसूरी मेथी यहाँ पे क्रश करके ऐड कर रही हूँ और मिक्स कर रही हूँ और धीमी आंच पर इसे पाँच मिनट के लिए पकने देंगे दूध की ग्रेवी के साथ। और यहाँ पे दूसरी कढ़ाई रख ली है मैंने, जिसमें अब हमारा बनेगा मंचूरियन ग्रेवी। तो थोड़ा सा ऑयल डाला है और फाइनली चॉप्ड गार्लिक डाला है और इस तरह से ऑनियन और कैप्सिकम का बल्ब्स तैयार कर लिया है निकाल के और इसे फ्राई कर लेंगे। और यहाँ पे हॉट गार्लिक सॉस डाल दिया है one tablespoon, red chilli sauce डाला है वन टेबल स्पून, सोया सॉस डाला है वन टेबल स्पून और वन टीस्पून आप विनेगर, वाइट विनेगर डाल सकते हैं। सभी सॉस को अच्छे से थोड़ा सा फ्राई करने के बाद पानी डाल दिया है। अब यहाँ पे मैदे की स्लरी है, यानी कि रिफाइंड फ्लोर की स्लरी तैयार की है। वन टीस्पून के बराबर, वन से वन एंड हाफ टी स्पून के बराबर आप मैदा लेंगे और उसे थोड़े से पानी के घोल के साथ तैयार कर लेंगे और इसमें डाल देंगे, जिससे ये ग्रेवी हमारी थिक हो जाती है, शाइनी हो जाती है। और मंचूरियन बॉल डालने के बाद उसे थोड़ा सा पकने देंगे और यहाँ पे हमारी ग्रेवी वाली मंचूरियन बॉल तैयार है, गाढ़ी ग्रेवी वाली। तो यहाँ पर कॉम्बो मील हमारी डिनर थाली तैयार है। परफेक्ट रेसिपी है, बच्चे बहुत पसंद करेंगे बारिश के मौसम में। तो कैसी लगी आपको मेरी ये डिनर थाली? यहाँ पर पापा के लिए मैंने थोड़ी सी फुलके भी तैयार कर दिए थे, जो उन्होंने पनीर के साथ और मंचूरियन के साथ बहुत ही अच्छे से एंजॉय किए। पापा को मेरी मंचूरियन बहुत पसंद आई।
तो आप इस झमझम करती बारिश में कौन सी रेसिपी बनाने जा रहे हैं बताइएगा ज़रूर। masala chai और रोज़ पेटल्स की टी बिल्कुल मत भूलिएगा, उसे ज़रूर ट्राई करिएगा। और कौन सी रेसिपी ज़्यादा पसंद आई मेरे मॉर्निंग, लंच और डिनर की थाली में से कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ऐसे आगे बहुत सारी वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलती हूँ ऐसे ही किसी इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, इंटरेस्टिंग रेसिपी के साथ। Till then take care of yourself. Bye bye.